Hello everybody, welcome to our channel Our Health and Wellness. So today we are going to discuss about how to sleep better. अपनी स्लीप को आप कैसे बेटर बना सकते हैं, आज उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें एक शेड्यूल बनाना चाहिए, एक फ़िक्स टाइम होना चाहिए कि आपको कितने बजे सोना है और कितने बजे जागना है। अगर आप सुबह जल्दी उठते हैं तो ऑटोमेटिकली आप कुछ दिन में देखेंगे कि एक कांस्टेंट टाइम पर आपको नींद आने लगेगी। तो अगर आप स्लीप शेड्यूल बनाते हैं तो आपकी जो बायोलॉजिकल क्लॉक है, आपकी सर्केडियन रिदम है, वो इम्प्रूव हो जाएगी, जिससे स्लीप के लिए जो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है दैट इज़ मेलाटोनिन, उसका प्रोडक्शन इम्प्रूव होगा, उसका प्रोडक्शन समय पर होगा, जिससे आपको नींद अच्छी आएगी और समय पर आएगी। और गुड क्वालिटी स्लीप के लिए मेलाटोनिन के लिए मेलाटोनिन बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट होता है एक एनवायरनमेंट होना चाहिए। जब आप स्लीप पर जाते हैं तो ये है कि आसपास के सराउंडिंग्स डार्क होने चाहिए, लाइट्स बंद होनी चाहिए, शांति होनी चाहिए, जिससे मेलाटोनिन का प्रोडक्शन बढ़ता है। आप कर्टेन्स यूज़ कर सकते हैं या फिर जितने भी आपके इक्विपमेंट्स हैं उनको बंद करना होगा ताकि आपका एक इन्वायरमेंट क्रिएट हो सके, ताकि आप शांति से स्लीप कर सकें। नेक्स्ट होता है कुछ डाइट्स होती हैं। अगर आप कुछ डाइट्स लेते हैं तो कई बार क्या होता है, आपकी स्लीप डिस्टर्ब होती है। इनमें से जैसे आ जाता है आ, टी या कॉफ़ी। अगर आप चाय या कॉफ़ी रात में लेते हैं तो ये आपकी स्लीप डिस्टर्ब कर सकती है। इसके कॉन्ट्रेरी अगर आप एग्स या मिल्क लेते हैं, वार्म मिल्क लेते हैं, तो आपकी स्लीप अच्छी हो जाती है। कुछ डाइटरी फूड्स होते हैं जैसे ट्रिप्टोफैन, ये मेलेटोनिन बनाता है, तो अगर आप उस तरह के फूड्स अपनी डाइट में लेते हैं तो मेलेटोनिन का प्रोडक्शन बढ़ेगा। जैसे नट्स होते हैं, सीड्स होते हैं, तो इससे आपकी स्लीप इम्प्रूव होगी। नेक्स्ट होता है स्ट्रेस मैनेजमेंट। अगर आप कंटिन्यूसली स्ट्रेस में रहते हैं, आपके स्ट्रेस लेवल्स हाई रहते हैं, तो उससे मेलेटोनिन का प्रोडक्शन कम हो जाता है। तो सबसे पहले तो आपको अपना स्ट्रेस मैनेजमेंट करना चाहिए, आपको कुछ रिलैक्सेशन करना चाहिए, जैसे डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करनी चाहिए, योगा करना चाहिए या मेडिटेशन करना चाहिए, जिससे आपका स्ट्रेस रिड्यूस हो और आपको एक हेल्दी स्लीप मिल पाए। नेक्स्ट आता है आप बात ले सकते हैं जो आपके लिए रिलैक्स कर सकता है, आपको रिलैक्स कर सकता है, जिससे आपके मेलेटोनिन लेवल्स बढ़ सकते हैं और आपको स्लीप अच्छी आ सकती है। नेक्स्ट आता है रेगुलर एक्सरसाइजेज। अगर आप रेगुलर एक्सरसाइजेज करते हैं तो आपकी स्लीप क्वालिटी इम्प्रूव होती है, क्योंकि रेगुलर एक्सरसाइजेज से आपके मेलेटोनिन लेवल्स बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आ, आपको लाइट का एक्सपोजर देखना चाहिए। अगर लाइट बहुत ज़्यादा रहती है तो आपकी स्लीप डिस्टर्ब हो सकती है। So that's all for the day. Thank you so much.